Hello to all students, my name is Sumit Rana. बेटा हम लोग bsc 2nd year में zoology 1st paper के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जो कि हमारा कॉर्डेट से रिलेटेड है, और इसमें हम लोगों ने फाइलम कॉर्डेटा के बारे में काफी कुछ देख लिया था। ठीक है, फाइलम कॉर्डेटा में हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर ग्राफ देखे थे, फिर से एक बार इसको समझ लेते हैं। तो जो फाइलम कॉर्डेटा हमारा है, इसको दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। किसमें, कितने ग्रुप में डिवाइड किया गया है? दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला ग्रुप हमारा जो है वो है प्रोटोकॉर्डेटा और दूसरा जो ग्रुप हमारा है वो है यूरोकॉर्डेटा। क्लियर? प्रोटोकॉर्डेटा को हम लोग एक क्रेनिएटा भी बोलते हैं और यूरोकॉर्डेटा को हम लोग क्रेनिएटा भी बोलते हैं। ये हम लोगों ने, अ, प्रीवियस लेक्चर में देख लिया था। अब देखिए, एक क्रेनिएटा को तीन सब फाइलम में डिवाइड किया गया है, जिसमें हमारा पहला जो सब फाइलम था वो है हेमिकॉर्डेटा, और हेमिकॉर्डेटा हमारा पूरी तरीके से फिनिश हो चुका है। जिन बच्चों ने अभी तक नहीं देखा है वो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाकर के आप वहां पर उसको सर्च कर लीजिए, bsc 2nd year, ठीक है, bsc 2nd year zoology 1st paper लिखा होगा, और उसमें फाइलम यानी सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा को पूरी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया गया है। आपको ब्रा-, वहां पर जो है ना बैलेनोग्लासस के बारे में पढ़ने को मिल जाएगा। अब जो दूसरा टॉपिक हमारा यहाँ पर रहेगा वो रहेगा सब फाइलम सिफेलोकॉर्डेटा। ठीक है, क्योंकि हम लोग फाइलम बाय फाइलम चल रहे हैं, तो हमारा पहला यूनिट में जो रखा गया, पहला यूनिट में मैंने आपको बताया था कि ग्रुप फर्स्ट में एक क्रेनिएटा में सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा को रखा गया है, इसी को ही हमको डिस्कस करना है। बाकी यूरोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा जो आपका बचेगा इसको हम लोग लाइव क्लास में देखेंगे, या तो हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर वीडियो बना करके ज्वाइन ऑप्शन में आपको अवेलेबल करा देंगे। ठीक है, तो वहां पर आप ज्वाइन ऑप्शन लीजिएगा और उसे आप देख सकेंगे। क्लियर? दूसरी बात, मैंने एक स्टेटमेंट दिया है कि आपको एक बुक प्रोवाइड कराई जाएगी, यदि आप बुक लेना चाहते हैं तो आप लोग ऑर्डर दे सकते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सिफेलोकॉर्डेटा। तो सिफेलोकॉर्डेटा, इसके बाद में जो थर्ड, अ, हमारा सब फाइलम रहेगा वो रहेगा यूरोकॉर्डेटा। ये यूनिट सेकंड में आपका आ जाएगा, तो यूनिट सेकंड डेफिनेटली यहाँ पर हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, यूनिट सेकंड लाइव क्लास में डिस्कस करेंगे, या तो आप ज्वाइन ऑप्शन में उसको देख पाएंगे। चलिए सिफेलोकॉर्डेटा के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो हमारा सब फाइलम सिफेलोकॉर्डेटा है, इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं। ठीक है, कुछ खास बात है इस फाइलम के बारे में, इस सब फाइलम के बारे में, वो आपको हमेशा याद रखनी है और दिमाग में बनाए रखना है, क्योंकि इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपके बनते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है, फाइलम कॉर्डेटा के ग्रुप प्रोटोकॉर्डेटा में रखे गए सब फाइलम सिफेलोकॉर्डेटा में उन प्रोटोकॉर्डेटा को रखा गया है जिनमें बॉडी का anterior end long comma conical rostrum के फॉर्म में होता है। समझ रहे हैं, ये कह रहा है कि फाइलम कॉर्डेटा जो है इसमें ग्रुप जो आपका प्रोटोकॉर्डेटा है और इस ग्रुप प्रोटोकॉर्डेटा में जो आपका सब फाइलम सिफेलोकॉर्डेटा है, ठीक है ना, इस सिफेलोकॉर्डेटा में उन प्रोटोकॉर्डेट्स को रखा गया है जिनमें बॉडी का एंटीरियर एंड कैसा होगा, लॉन्ग होगा। बॉडी का जो एंटीरियर एंड अगला भाग होगा वो कैसा होगा, लॉन्ग होगा और कोनिकल टाइप का होगा। ठीक है, कोनिकल होगा, जिसे हम लोग रॉस्ट्रम, रॉस्ट्रम के रूप में जानेंगे। ठीक है, चलिए, तथा इसमें हेड का अभाव होता है, यानी कि ये जो जितने भी Subphylum cephalochordates के अंतर्गत ऑर्गेनिज्म को रखा गया है, इनके अंदर हेड प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। इन प्रोटोकॉर्डेट में नोटोकॉर्ड बहुत ही लंबी या राउंड के फॉर्म में होती है, यानी कि जो नोटोकॉर्ड होगी वो वेरी लॉन्ग, काफी लंबी होगी और राउंडेड स्ट्रक्चर में होगी, गोलाकार संरचना में पाई जाएगी। क्लियर है, होती है। तथा रोस्ट्रम से बॉडी के लास्ट पार्ट तक अरेंज रहती है, यानी कि जो रोस्ट्रम है वहां से लेकर के बॉडी का जो इसका लास्ट पार्ट है वहां तक क्या होता है, ये प्रेजेंट रहता है। कौन? नोटोकॉर्ड। क्लियर। तो ये इसका खास बात हो गया फाइलम सिफेलोकॉर्डेटा के। अब फाइलम सिफेलोकॉर्डेटा में जो अपन लोग को ऑर्गेनिज्म के बारे में पढ़ना है डिटेल में, वो है आपका branchiostoma, ठीक है। तो जो branchiostoma ऑर्गेनिज्म है यह आपका Subphylum, Subphylum cephalochordata में रखा गया है, ठीक है। और branchiostoma को हम लोग और भी कई नामों से जानते हैं, जैसे कि इसको हम लोग एम्फीऑक्सस के नाम से भी जानते हैं। तो अगर आपके एग्जाम में एम्फीऑक्सस लिख करके आए तो आप लोग घबराइएगा मत, ये क्या है आपका branchiostoma ही है। या अगर आपके एग्जाम में लैंसेट नाम से कुछ दिखाई दे, लैंसेट या लैंसलेट नाम से अगर आपका आ जाए क्वेश्चन, तो वो किसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, हम लोग चर्चा करेंगे branchiostoma के बारे में ही, ठीक है। अब देखिए जो branchiostoma है, सबसे पहले आपको इसमें इसका क्लासिफिकेशन याद रखना है, जो कि एग्जाम में दो नंबर का पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। तो इसका जब क्लासिफिकेशन देखेंगे तो इसका जो फाइलम होता है वो इसका कॉर्डेटा होता है, फाइलम कॉर्डेटा में इसको रखा गया है। जो इसका ग्रुप है वो है क्रेनिया, क्या है ग्रुप क्रेनिया है। Subphylum जो इसका है वो है सिफेलोकॉर्डेटा, Subphylum इसका क्या है सिफेलोकॉर्डेटा। क्लास जो इसकी है वो है लेप्टोकॉर्डी, क्लास क्या हो जाएगी इसकी लेप्टोकॉर्डी। एंड फैमिली जो इसकी हो जाएगी, फैमिली हो जाएगी ब्रांकियोस्टोमिडी, ब्रांकियोस्टोमिडी। और जो जीनस हो जाएगा वो इसका हो जाएगा branchiostoma, ठीक है। और ये आपको पता है इटैलिक अक्षरों में लिखा जाता है, दैट मीन्स तिरछे, तिरछे अक्षरों में लिखा जाता है। और इसका हमेशा पहला लेटर कैसा बनता है, बड़ा बनता है। क्लियर। तो branchiostoma का बी बड़ा बनेगा और बाकी लेटर स्मॉल होंगे। अब अगर इसकी यहां पर स्पीसीज भी लिखी होती, ठीक है, तो स्पीसीज में सारे लेटर कैसे होंगे, छोटे होंगे और इटैलिक होंगे। और एक खास बात क्या रहेगी, इनके ठीक नीचे नाम के नीचे क्या रहता है, अंडरलाइन रहता है। तो इस बात को भी आप लोग अच्छे से याद रखिएगा, ये काफी महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। चलिए, अभी जो branchiostoma है इसके बारे में भी आपको कुछ बातें याद रखनी है जो कि आपके एग्जाम के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से रिलेटेड, लाइक जैसे यहां पर लिखा है branchiostoma Subphylum cephalochordata की मुख्य जीनस है, दैट मींस मेन जीनस है, जिसकी नौ स्पीसीज पूरे वर्ल्ड में पाई जाती हैं। तो branchiostoma की अब तक जितनी स्पीसीज खोजी गई हैं वो कितनी है, नौ स्पीसीज है, ठीक है। पूरे विश्व में कितनी स्पीसीज खोजी जा चुकी है इसकी, नौ स्पीसीज को खोजा जा चुका है। इसमें से Branchiostoma lanceolatum, Branchiostoma lanceolatum most common species के रूप में पाई जाती है। क्लियर? यानी कि जो branchiostoma lanceolatum है ये पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में एक कॉमन स्पीसीज के रूप में पाई जाती है। लेकिन हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में जो कॉमन फॉर्म में, बहुत ही कॉमन रूप में जो आपको स्पीसीज मिलेगी branchiostoma की, वो कौन सी है देखिए, तथा इंडिया में इसकी most common species Branchiostoma indicum, Branchiostoma indicum है। तो ये आपका पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से रिलेटेड बनता है। क्लियर? चलिए बच्चों आगे हम लोग इसके हैबिट और हैबिटेट के बारे में डिस्कस करते हैं। किसके बारे में डिस्कस करेंगे? हैबिट और हैबिटेट। तो इसका हैबिट क्या है और हैबिटेट क्या है हम लोग देख लेते हैं। देखिए branchiostoma एक मैराइन सिफेलोकॉर्डेट होता है, यानी कि ये मुख्य रूप से कहां पाया जाएगा? समुद्री जलों में पाया जाएगा, मैराइन वाटर में पाया जाता है। जो सॉलो, सॉलो मतलब उथला, सी वाटर समुद्री जल, कम गहरे समुद्री जल, सॉलो सी वाटर, इसको हम इस तरीके से पढ़ेंगे, shallow sea water that means कम गहरे समुद्री जल। सॉलो मतलब होता है उथला हुआ रीजन, ठीक है। तो सॉलो सी वाटर यानी कम गहरे समुद्री जल या कम गहरे समुद्री जल या सैंड, सैंड मतलब रेत, सैंड मतलब रेत में पाया जाता है, ठीक है। यह अपनी हैबिट के डुअल मोड को, यानी कि जो इसका डुअल मोड है, डुअल मोड कहने का मतलब क्या है, ये पानी में भी रहता है और रेत में भी रहता है, ठीक है, सैंड में भी रहता है। तो इसलिए इसका ये जो हैबिट है, इसका जो, इसका जो हैबिट हो गया वो कैसा हो गया, डुअल मोड का हो गया। तो यहीं पे लिखा है यह अपने हैबिट में डुअल मोड को शो करता है, ठीक है। अतः डे टाइम में यानी कि दिन के समय में कहां रहेगा, सैंड के अंदर यू आकार की बरो में धंसा रहता है, बरो मतलब बिल में धंसा रहता है। तथा नाइट में अगर हम रात की बात करें तो रात में सालो वाटर में यानी कि कम गहरे पानी में या उथले जल में लॉन्गिट्यूडनल पोजीशन, लॉन्गिट्यूडनल मतलब खड़ा खड़ा, लॉन्गिट्यूडनल पोजीशन में स्विमिंग करता रहता है। क्लियर? सैंड में एम्बेडेड होने पर यानी जब ये सैंड में पाया जाता है तब इसकी बॉडी का केवल एंटीरियर एंड बरो के बाहर निकला रहता है। तो ये इसका हैबिट हैबिटेट हो गया बच्चों। तो इसको आप थोड़ा सा अच्छे से समझिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, अगर समझ में नहीं आया तो दोबारा रिपीट आप कर लीजिए क्लास, आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर? अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोगों को देखना है इसके एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के ऊपर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका बनता है कि branchiostoma के एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी को एक्सप्लेन कीजिए। क्लियर? तो देखिए एक्सप्लेन करने के लिए पहला पॉइंट तो आपको यहां पर, पहली हेडिंग जो आपको यहां पर डालनी है वो आप डालेंगे शेप एंड साइज। इसका आकार कैसा है और इसका साइज क्या है वो हम लोगों को समझना है। तो देखिए यहां पर लिखा है branchiostoma में बॉडी लगभग 5 से 8 centimetre long, comma lateral and compressed, दोनों सिरों पर नुकीली तथा फिश लाइक होती है। समझिए ये 5 से 8 सेंटीमीटर लॉन्ग रहेगा, ठीक है, लेटरल रहेगा, यानी कि लेटरल कंप्रेस्ड रहता है, लेटरल साइड पे कैसा रहता है, कंप्रेस्ड रहता है, और दोनों सिरों पर कैसा रहता है, दोनों सिरों पर यह नुकीला रहता है और फिश के जैसा दिखाई देता है, आपको मछली की तरह ये दिखाई देगा, ठीक है। ये इसका शेप एंड साइज हो गया। आगे हम लोग कंटिन्यू करते हैं। इस आकार की बॉडी वाटर में श्रिंक करने व स्विमिंग करने के लिए अडेप्ट होती है, यानी कि इस आकार की जो बॉडी है किसकी, branchiostoma की, ये वाटर में क्या करेगी, श्रिंक मतलब सिकुड़ने में, ठीक है, तथा स्विमिंग करने में एडेप्टेड होती है। एडेप्टेड करने का मतलब ये अनुकूल होती है उसके, ठीक है, होती है। मोस्ट स्पीसीज में बॉडी ट्रांसपेरेंट पिंक कलर की होती है, ये भी याद रखिएगा कि इसकी जो अधिकतर स्पीसीज है उसमें बॉडी कैसी रहेगी, ट्रांसपेरेंट रहेगी और पिंक कलर की रहती है, ठीक है। सेकेंड जो हेडिंग आप डालेंगे वो रहेगा डिवीजन ऑफ बॉडी। बॉडी में कितने डिवीजन इसके रहते हैं, तो देखिए बहुत सिंपल है, दो ही डिवीजन यहां पर पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है, पहले ही आपने समझ रखा है कि branchiostoma that means subphylum cephalochordata में जितने भी ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं इसमें हेड तो होता ही नहीं है, तो एक रीजन तो गायब हो गया, तो दो ही रीजन रहेगा ना, ट्रंक और टेल। तो देखिए यहां पर क्या रहेगा, आप लिखेंगे branchiostoma की बॉडी में हेड का अभाव होता है, हेड यहां पर अनुपस्थित होता है, तथा इसकी एक्सटर्नल होल बॉडी, यानी कि जो एक्सटर्नल होल बॉडी है, पूरी बॉडी है, वो ट्रंक और टेल भाग में डिवाइड रहती है, ठीक है। ट्रंक बॉडी का एंटीरियर पार्ट होता है, ट्रंक बॉडी का कैसा होता है, एंटीरियर पार्ट होता है, जिसमें हेड के प्लेस पर, यानी कि जिसमें हेड के स्थान पर रॉस्ट्रम, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, रॉस्ट्रम होता है। क्या होता है, रॉस्ट्रम होता है, जो एक लॉन्ग पॉइंटेड स्ट्रक्चर के फॉर्म में होता है, जो कैसा होता है, लॉन्ग पॉइंटेड स्ट्रक्चर के फॉर्म में होता है। देखिए ट्रंक वाले पार्ट के कंपेरिजन में टेल वाला पार्ट अत्यंत स्मॉल होता है, यानी ट्रंक वाला जो रीजन पार्ट है उसके कंपैरिजन में अगर हम टेल वाले पार्ट की बात करें, पुच्छ भाग की बात करें, तो बहुत ही छोटा होता है। क्लियर? चलिए आगे हम लोग देखते हैं सी हेडिंग, वो है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं सी हेडिंग, वो है अपर्चर ऑफ बॉडी, यानी कि इसकी बॉडी में क्या-क्या अपर्चर आपको मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए branchiostoma की बॉडी में टोटल तीन अपर्चर होते हैं या तीन अपर्चर पाए जाते हैं। यह अपर्चर माउथ कॉमा एट्रियोपोर व एनस के रूप में होते हैं। ये अपर्चर किसमें होंगे, माउथ के रूप में होंगे, एट्रियोपोर के रूप में होंगे और एनस के रूप में होता है। बॉडी के वेंट्रल सरफेस पर, बॉडी के वेंट्रल सरफेस पर रॉस्ट्रम के पास एक ब्रॉड ओपनिंग के रूप में माउथ पाया जाता है। इसके चारों ओर ओरल हुड अरेंज रहता है, इसको याद रखिएगा, इसके चार माउथ के चारों ओर क्या होता है, ओरल हुड अरेंज रहता है, तथा एट्रियो, सॉरी, एट्रियोपोर एट्रियम कैविटी की ओपनिंग होती है, यानी कि जो एट्रियोपोर है एट्रियम कैविटी की ओपनिंग होती है, जो वेंट्रल फिन के आधार पर या जो वेंट्रल फिन के आधार के पास अरेंज होती है, ठीक है। टेल रीजन में कॉडल फिन के पास एलिमेंट्री कैनाल की ओपनिंग एनस के रूप में अरेंज रहती है, यानी कि जो टेल रीजन है उसमें कॉडल फिन के पास में, जो कॉडल फिन है उसके पास में एलिमेंट्री कैनाल की ओपनिंग पाई जाती है, जो कि एलिमेंट्री कैनाल की ओपनिंग किस रूप में होंगी, एनस के रूप में पाई जाएगी। जो वेस्ट मटेरियल, जो वेस्ट मटेरियल होगा वो बॉडी के बाहर एक्सक्रीट किया जाएगा इसके द्वारा। चलिए डी हेडिंग आप यहां पर देखें, जो नेक्स्ट हेडिंग हम लोग यहाँ पर डालेंगे वो डालेंगे फिन एंड फोल्ड, यानी कि इसमें कितने फिन्स हैं और कितने फोल्ड्स यहाँ पर आपको अरेंजमेंट मिलेगा उसके बारे में लिखना है। तो आप लिख सकते हैं branchiostoma की बॉडी में तीन अनपेयर्ड फिन पाए जाते हैं, यानी कि पेयर्ड नहीं होते हैं, अनपेयर्ड होते हैं। और क्या होते हैं, फिन होते हैं। फिन मतलब यहाँ पर जो तैरने के लिए जो स्ट्रक्चर आपको मिलेंगे वो हम बात कर रहे हैं उसकी, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, branchiostoma की बॉडी में तीन अनपेयर्ड फिन होते हैं जो dorsal fin comma caudal fin के रूप में होते हैं, जो डॉर्सल फिन और कॉडल फिन के रूप में होते हैं। तो डॉर्सल फिन में दो आपके फिन यहाँ पर मिलेंगे और कॉडल फिन में एक फिन होता है, तो तीन हो जाएंगे, ठीक है, के रूप में होते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा है dorsal fin normally trunk region के बीच में अरेंज होता है तथा बॉडी की होल लेंथ के बराबर होता है, यानी कि पूरी बॉडी के जो उसका लेंथ है उसके बराबर होता है। वेंट्रल फिन एनस व एट्रियोपोर के बीच में अरेंज रहता है। जो वेंट्रल फिन है वो एनस और एट्रियोपोर के बीच में अरेंज रहता है तथा डॉर्सल फिन की तुलना में स्मॉल साइज का होता है, यानी कि डॉर्सल फिन है उसके कंपेयर में कैसा रहता है, स्मॉल साइज का रहता है। डॉर्सल फिन तथा वेंट्रल फिन में फिन रे बॉक्सेस अरेंज रहती हैं, इसको भी याद रखिएगा। फिन रे बॉक्सेस इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है फिन रे बॉक्सेस प्रेजेंट होती कि नहीं होती, तो आप कहेंगे यस होती है। कहां होती है, तो डॉर्सल फिन और वेंट्रल फिन में, ठीक है। वेंट्रल फिन और डॉर्सल फिन में आपको फिन रे बॉक्सेस प्रेजेंट मिलेंगी, रहती हैं, जो कनेक्टिव टिश्यू द्वारा प्रोड्यूस होती हैं, जो कनेक्टिव टिश्यू द्वारा क्या होती है, प्रोड्यूस होती हैं। टेल रीजन के चारों ओर एक स्मॉल साइज का कॉडल फिन अरेंज रहता है जिसके अंदर फिन रे बॉक्सेस एब्सेंट रहते हैं। यानी टेल रीजन में जो आपका कॉडल फिन में अरेंजमेंट है, कौन कौन अरेंजमेंट है भैया, भाई जो स्मॉल साइज का कॉडल फिन है, ठीक है, कॉडल फिन यहां पर जो अरेंजमेंट है, अरेंज्ड है, उसमें फिन रे बॉक्सेस क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। तो फिन रे बॉक्सेस कहां पाए जाते हैं, तो आप कहेंगे sir fin ray boxes dorsal fin और वेंट्रल फिन में पाए जाते हैं, क्लियर। लेकिन अगर हम कॉडल फिन की बात करें तो कॉडल फिन that means पूंछ की तरफ, जो उसकी टेल की तरफ फिन पाया जा रहा है, उसमें फिन रे बॉक्सेस नहीं पाए जाते हैं, एब्सेंट होते हैं, क्लियर। फिर देखिए यहां पर आप लिखेंगे नई लाइन से, branchiostoma की वेंट्रल सरफेस पर ओरल हुड तथा एट्रियोपोर के बीच अनेक मेम्ब्रेनस फोल्ड अरेंज रहते हैं जिन्हें मेटाप्लूरल फोल्ड कहते हैं। जिन्हें क्या कहते हैं, मेटाप्लूरल फोल्ड कहते हैं। अभी डायग्राम देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, मेटाप्लूरल फोल्ड कहते हैं। लेकिन आप थ्योरी जब अच्छे से समझ लेंगे तो डायग्राम भी अच्छे, यानी कि दोनों एक दूसरे पर डिपेंड है। डायग्राम जब आप समझेंगे तो थ्योरी आपकी क्लियर हो जाएगी और थ्योरी जब आप समझेंगे तो डायग्राम आपका क्लियर हो जाएगा। तो दोनों एक दूसरे के कंटिन्यूअस प्रोसेस में है, याद रखिए, दोनों एक दूसरे के लिए महत्वपूर्ण भाग रखते हैं। थ्योरी भी हमारी महत्वपूर्ण भाग रखती है और हमारा डायग्राम भी महत्वपूर्ण भाग रखता है, इसको याद रखिएगा। तो देखिए यहां पर लिखा है यह संरचना branchiostoma को सैंड के भीतर गति करने में सहायता करता है, यानी कि जो branchiostoma है इसको सैंड के अंदर गति करने में क्या करता है, सहायता करता है। कौन? मेटाप्लूरल फोल्ड। क्लियर। जैसे यहाँ पर लिखा है branchiostoma की बॉडी एंड बॉडी वॉल अत्यंत पतली व ट्रांसपेरेंट होती है। बॉडी मसल्स के दोनों लेटरल साइड पर वी आकार के बैंड अरेंज रहते हैं, यानी कि लेटरल साइड पर, दोनों लेटरल साइड पर वी आकार के बैंड अरेंज रहते हैं, जिन्हें मायोटोम्स कहते हैं। जिन्हें क्या कहते हैं बेटा? मायोटोम्स कहते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए लिखा है branchiostoma की बॉडी में नॉर्मल 60 से बासठ यानी 60 टू 62 मायोटोम्स अरेंज रहते हैं। इस बात को याद रखिएगा। तो मायोटोम्स क्या होता है वो भी हम लोग बताते हैं आगे। फिर देखिए यहाँ पर लिखा है मायोटोम्स के नीचे गोनेड अरेंज रहता है, यानी जो मायोटोम्स प्रेजेंट है उसके नीचे क्या पाया जाएगा, गोनेड अरेंज रहता है। ठीक है, branchiostoma की इंटरनल स्ट्रक्चर में notochord comma nervous system comma coelom तथा एट्रियम कैविटी आदि भाग पाए जाते हैं। इतना समझ में आया बेटा? चलिए अब हम लोग इसके थोड़ा सा डायग्राम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये इसका डायग्राम बना हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले, और यही आप डायग्राम इसी तरीके से आप बना लीजिए। बहुत ही अच्छा डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है। तो आप देखिए इसके थोड़ा सा हम इसके डॉर्सल सरफेस की तरफ की बात करेंगे। पहले हम लोग इसके डॉर्सल सरफेस की बात करेंगे, फिर हम लोग इसके वेंट्रल सरफेस की बात करेंगे। तो वेंट्रल सरफेस नीचे की तरफ होता है, डॉर्सल सरफेस ऊपर की तरफ होता है। तो देखिए हम लोग इसके एंटीरियर एंड से स्टार्ट करते हैं, एंटीरियर टू पोस्टीरियर हम लोग बात करेंगे। तो देखिए एंटीरियर एंड पर हमको ये पता है कि जो Subphylum cephalochordata है इसमें पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म में हेड नहीं पाया जाता है। हेड के रीजन पर क्या पाया जाता है, हेड के स्थान पर क्या पाया जाता है, रोस्ट्रम पाया जाता है। हेड के स्थान पर क्या पाया जाता है, रोस्ट्रम पाया जाता है। तो जो रोस्ट्रम वाला रीजन होता है वो सिर्फ इतना रहता है, ये वाला पोर्शन, ये जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है ये क्या दिखाई दे रहा है, ये क्या कहला रहा है, रोस्ट्रम। आप देखिए रोस्ट्रम से लेकर के पीछे तक, इसके इस वाले रीजन तक, यहां तक, टेल वाले रीजन तक, यहां तक, यानी कि यहां से लेकर के और यहां तक का जो पोर्शन है ये आपका कहला रहा है नोटोकॉर्ड। ये क्या कहला रहा है, नोटोकॉर्ड कहला रहा है। चलिए मैं कलर चेंज कर लेता हूं थोड़ा सा। अब देखिए नोटोकॉर्ड के ठीक नीचे अगर आप देखें तो यहां पर ये डॉर्सल रीजन में आपको कुछ उभारनुमा रचनाएं आपको दिखाई दे रही हैं, छोटी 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 छोटी। ये देखिए मैं थोड़ा सा इसको ड्रॉ कर रहा हूं, ये छोटी छोटी रचनाएं दिखाई दे रही हैं। इन स्ट्रक्चर्स को हम लोग बोलते हैं डॉर्सल फिन रे बॉक्सेस। क्या बोलते हैं, डॉर्सल फिन रे बॉक्सेस। और ये जो स्ट्रक्चर्स हैं एक्चुअल में, ये डॉर्सल फिन है। ये क्या है, डॉर्सल फिन है। और नीचे की तरफ हम लोग जाएं तो नीचे की तरफ हमको क्या मिलेगा, वेंट्रल फिन। तो ये वाला रीजन वेंट्रल फिन, ये वाला रीजन डॉर्सल फिन, और इसके ठीक नीचे क्या मिलता है, ventral fin ray boxes and dorsal fin ray boxes, जो कि हम लोगों ने थ्योरी में देखा है। अब अगर आप थोड़ा सा और इसके बॉडी में देखें तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, लाइक ये वाला स्ट्रक्चर, ये जो मैं जिसको हाईलाइट कर रहा हूं ये वाला स्ट्रक्चर, ये जो स्ट्रक्चर है, इन स्ट्रक्चर्स को हम लोग बोलते हैं मायोटोम्स। क्या बोलेंगे, मायोटोम्स, या इसको हम लोग बोल सकते हैं मायोमियर्स। मायोटोम्स को हो या हम इसको कह सकते हैं क्या, मायोमियर्स। और जो मायोमियर्स हैं या जो मायोटोम्स हैं, इनके बीच बीच में आप देख रहे हैं ये सेप्टम पाया जा रहा है। क्या पाया जा रहा है, सेप्टम पाया जा रहा है। इस सेप्टम को हम लोग बोलते हैं मायोसेप्टा। क्या बोलते हैं, मायोसेप्टा, या इसको हम लोग बोल सकते हैं मायोकोमेलेटा।
माइकोमेलेटा, ठीक है ना, मायो माइकोमेलेटा को हो या मायोसेप्टा को हो, ये क्या है इसका मायोटोम्स, मायो, मायोमियर्स जो है या मायोटोम्स जो है उनको डिवाइड करता है। क्लियर। अब देखिए मैंने बताया था कि जो मायोटोम्स हैं इन्हीं के बीच में ही क्या अरेंज रहते हैं, गोनेड्स अरेंज रहते हैं। तो ये वाला जो आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है ये एक्चुअल में क्या है, ये गोनेड वाला रीजन है, ठीक है, ये गोनेड्स यहाँ पर प्रेजेंट रहते हैं। क्लियर। अब देखिए इसके एंटीरियर एंड पर आए तो यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ पर ये बक्कल सिराई पाए जा रहे हैं, ठीक है, ये बक्कल सिराई बाहर की ओर टेंटिकल्स के फॉर्म में पाया जा रहा है और बक्कल सिराई के ठीक पीछे आप देखें तो ओरल हुड आपको दिखाई देगा, ये ओरल हुड है। और ये ओरल हुड के अगर हम थोड़ा सा पीछे की ओर जाएं, यहाँ पर देखें तो ये कैविटी लाइक स्ट्रक्चर, इसको हम लोग बोलते हैं फेरिंग्स, तो इसको हम लोग बोलेंगे पोजीशन ऑफ फेरिंग्स। क्या बोलेंगे, पोजीशन ऑफ फेरिंग्स। और अगर इसके लेटरल साइड पर आप देखें तो लेटरल साइड पर आपको इस तरीके से फोल्डेड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। इस फोल्डेड लाइक स्ट्रक्चर को अपन लोग बोलते हैं मेटाप्लूरल फोल्ड्स। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेटाप्लूरल फोल्ड बोलते हैं। क्लियर। अब देखिए जो गोनेड है, इस गोनेड के ठीक नीचे यहां पर आपको एक और कैविटी दिखाई दे रही है। इस कैविटी को हम लोग बोलते हैं पोजीशन ऑफ एट्रियम। और जो पोजीशन ऑफ एट्रियम है ये पीछे की ओर ओपन हो जाता है एट्रियोपोर पे। किसमें ओपन हो जाता है, एट्रियोपोर में। दैट मींस यहां से जो वाटर इंटर करेगा वो यहां से क्या करता है, बाहर की ओर निकल जाता है। अब जो फूड पार्टिकल होता है वो एलिमेंट्री कैनाल में जाएगा, इसको डाइजेस्ट किया जाएगा और जो वेस्ट मटेरियल होगा वो एनएस के फॉर्म से बाहर निकाल दिया जाएगा। ये वाला रीजन एनएस है। क्लियर। तो ये जो इसका एंटीरियर एंड हो गया। अगर हम इसके पोस्टीरियर रीजन पे जाएं तो पोस्टीरियर रीजन पे हमको एक टेल रीजन देखने को मिलता है। ये जो टेल रीजन है, इस टेल रीजन में ये कॉडल फिन्स पाए जा रहे हैं। क्या पाए जा रहे हैं, कॉडल फिन पाए जा रहे हैं। लेकिन कॉडल फिन में आपको याद करो, कॉडल फिन में आपके फिन रे बॉक्सेस एब्सेंट होते हैं और कॉडल फिन जो होता है वो छोटा सा होता है। और इसी कॉडल फिन में लेकिन ओपनिंग किसकी होती है, एलिमेंट्री कैनाल के लास्ट पोर्शन की, इंटेस्टाइन के, ठीक है ना। तो इंटेस्टाइन का लास्ट रीजन यहां पर ओपन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एनस। क्लियर बेटा। तो इस तरीके से हमारा ये लेक्चर कंप्लीट होता है। इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर रहेगा वो branchiostoma के डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपर रहेगा। आशा करते हैं कि आपको वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। अगर बच्चों वीडियो लेक्चर पसंद आया है तो मेरे लेक्चर्स को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और यदि आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, जिससे मैं जो भी वीडियो लेक्चर डालूंगा वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। Thanks a lot.